दोस्तो आज मैं आपको ऐसे चार कारान बता रहा हूं जिसकी वज़े से दुनिया के जादा तरलोग दुखी रहते हैं ये जीवन की छोटी छोटी बाते हैं लेकिन जीवन में बहुत एहमेत रखती हैं अगर इन बातों को आपने सीख लिया या इंप्लिमेंट करना आ गया या मौके पर चौका लगाना आ गया दो समझ लीजिए आपका आधा काम तो यू ही हो गया बाकी आधा काम आपके ज्यान और आपकी मेहनत पर निर्भर करता है चित्व चार बाते ही तो हैं सुन लीजिए आपके जीवन में कामाने बली बात हैं अकसर लोग उन लोगों को एहमेद देते हैं जो उनको इगनोर करते हैं इस दुनिया में प्यार की कीमत कुछ नहीं है इस दुनिया में सम्मान की कीमत कुछ नहीं है जब तक लोगों को पता चलता है कि कौन अपना है कौन पर आया है तक तक चिडिया खेट चुक चुकी हो तो इसलिए उन व्यक्तियों को पहचानने की कोशिश करें, जो आपको अहमित देते हैं, आप भी उनहीं को अहमित देचे, क्योंकि दो एक जैसे लोग अगर एक साथ जुड़ गए, तो जीवन धन्य हो जाता है, और इस दुनिया में सब लोग स्वार्थ से जुड़े हुए हैं, अगर आपको कोई ऐसा व्यक्ति मिल जाए, जो आप से स्वार्थ से नहीं चुड़ा हुआ है, तो उसकी कदर जरूर कीजिगा, नमबर दो, इस दुनिया में जादा तर लोग उनहीं व्यक्ति को अपना मानते हैं, जो उनकी एहमित नहीं समझते, जिनके लिए उस व् ना होने से उनके जीवन में कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, कोई फरक नहीं पड़ता है, इसलिए उन लोगों को पहचानने की कोशिश कीजिए, जिसके जीवन में आपके होने ना होने से फरक पड़ता है, वो आपके लिए जादा एहमियत वाले व्यक्ति हो सकते हैं, आपके लिए ज़्यादा काम वाली व्यक्ति हो सकते हैं। इस दुनिया में ज़्यादा तर लोग उन्हीं लोगों से बात करना पसंद करते हैं, जो उनसे बूलना तो दूर उन्हें पसंद तक नहीं करते हैं। उनकी तरफ खिषते चले आते हैं, और जो आपका इंतिसार कर रहा है, जो आपके शब्दों को सुनना चाहता है, आपसे बात करना चाहता है, आप उनको इगनौर करते चले जाते हैं। प्यार को पहचानिए, अपनों को पहचानिए नमबर चार जादा तर लोग उन ही लोगों के लिए अपना कीमती समय निकालते हैं जो हमेशा खुद को विशी दिखाने का ढ़ों करते हैं अपने समय की कीमत पहचानिए समय सिर्फ उन लोगों को दीजिए जो सच्चे दिल से आप से चुड़ेवे हैं अपने समय की अगर कीमत नहीं समझोगे तो इस भाग दौर भरी जिंदगी में इस पृतियोगी जिंदगी में पिछड़ जाओगे इसलिए समय की कीमत पहचानिये और हर काम को आलस छोड़ कर यथा योग की समय पर पूरा कीजिए ये जीवन की छोटी छोटी बाते हैं लेकिन जीवन में बहुत एहमेत रखती हैं अगर इन बातों को आपने सीख लिया या इंप्लिमेंट करना आ गया या मौके पर चौका लगाना आ गया तो समझ लीजे आपका आधा काम तो यूँ ही हो गया बाकी आधा काम आपके ग्यान और आपकी मेहनत पर निरभर करता है इसलिए इन चार बातों को अपने जीवन में जरूर अपनाईए ये चार बाते जीवन में छोटी समझ कर हम छोड़ देते हैं और यही बाते हमारे जीवन को अच्छा बना सकती है यही बाते हमारे जीवन को बुरा बना सकती है जीवन आपका है बाते आपके सामने है आप अगर इनको अपने जीवन में अपनाने की कोशिश करेंगे तो अच्छा है नहीं करेंगे तो आपका जीवन है लेकिन मैं जो बात समझाना चाहता था वो मैंने अपनी तरब से आपके लिए परुष दी है अब आपका मन है इसे लीजिए या मत लीजिए अगर लेंगे तो जीवन में तरक्की करेंगे ये मेरा बाता है अपना बहुत ध्यान रखें हसते रहें मुस्कुराते रहें खुश रहें तरने बात